नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। सिद्धार्थ पिठानी को तो जानते होंगे ना, ये वो ढीठ व्यक्ति है जो भाई ऐसी तिकड़मबाजी, मतलब इसने बहुत अच्छे से तिकड़मबाजी की। और तिकड़मबाजी क्या की है कि इसको पता था ये गिरफ्तार होगा, क्योंकि गलत जो करता है उसको पता है कि भाई एनसीबी इतना एक्शन में है, सीबीआई इतना एक्शन में, आपकी गिरफ्तारी होनी निश्चित है क्योंकि आपने गलत काम किए हैं। तो ये व्यक्ति 14 मई को एंगेजमेंट करता है, 26 जून को इसकी शादी है, जी हाँ। और अभी ये कहां पे है? जुडिशियल कस्टडी में, अभी ये जेल में है। एनसीबी ने इसको उठाया, गिरफ्तार किया, उसके बाद आज ये जेल में है। अब आप इस चीज को समझो क्या क्या एजेंडा चल रहा है। अब ये मूव कर रहा है बेल के लिए, यानी कि इसने कोर्ट के अंदर मूव किया है, इसने एप्लीकेशन दाखिल की है कि मुझे बेल मिलनी चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरी शादी होने वाली है 26 तारीख को, 26 को मेरी शादी है, मेरे को शादी करनी है तो मुझे बेल दे दो। मतलब ये कोई मजाक चल रहा है, आप गलत काम करो, आप भैया गलत गतिविधियों में रहो और शादी के लिए आपको बेल मिल जाए। मूर्ख, मतलब मूर्ख समझाए, लॉ एंड ऑर्डर को मूर्ख समझाए, मतलब पागल हैं सब जो बैठे हैं यहाँ पे और भैया अपना समय व्यतीत कर रहे हैं, टैक्स पेयर की मनी से यहाँ पे एजेंसियां काम कर रही है, गलत लोगों को पकड़ती है, उठाती है और उसके बाद ये सोचता है भाई ठीक है हमें तो बेल दे दो क्योंकि मेरी शादी है। नहीं, सॉरी। अब यहाँ पे आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, एनसीबी के आगे बहुत बड़ा चैलेंज है। आप समझो, एनसीबी के ऊपर प्रश्न खड़ा होता है, क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं आप समझो। रिया चक्रवर्ती, शौविक चक्रवर्ती को उठाया, भारती, ये जितने भी थे जिनको उठाया गया आराम से बेल, भाई बेल मिल जाती है, बहुत क्लियरली हम सबने देखा, आराम से इनको बेल मिल जाती है, विक्ट्री का साइन भी दिखाते हैं और ये प्रदर्शित करते हैं पीआर के द्वारा कि हम तो दूध के धुले हैं, हमें फंसाया जा रहा है। अब ये क्या प्रदर्शित करता है, ये सारी चीजें किस और इशारा करती है कि ये बहुत तगड़ा खेल है, बहुत बड़ा नेक्सस यहाँ पे चल रहा है, बहुत प्रभावशाली लोग हैं यहाँ पे जो इनको बचाने के लिए हर संभव कोशिश करते हैं क्योंकि उस नेक्सस का पार्ट है, हम्म सब पार्ट है ये सारे के सारे। तो अब यहाँ पे यही है सिद्धार्थ पिठानी जो अपनी बेल के लिए मूव किया है, और अगर एनसीबी यहाँ पे इसको नहीं रोक पाती, यहाँ पे तर्क नहीं दे पाती, तो बहुत क्लियर है कि एनसीबी आप कुछ करने के लायक नहीं हो। मतलब मैं बहुत क्लियरली बोलूंगा, ठीक है, बहुत टेढ़ा है लेकिन बहुत क्लियर है। अगर यहां पे इस व्यक्ति को बेल मिल जाती है कोर्ट के द्वारा, तो आपने क्या तर्क पेश किए, क्या आपने भैया बात रखी? भारती सिंह बेल ले गई विक्ट्री दिखाते हुए, इससे ज्यादा तो और क्या। और उसके बाद आप अपने अधिकारी को सस्पेंड करते हैं कहते हुए कि भैया जांच की जाएगी, लेकिन उस जांच का क्या, चलिए ठीक है वो आपकी इंटरनल मामला है, लेकिन क्या चल रहा है? अगर यहां पे सिद्धार्थ पिठानी जो बेल के लिए मूव किया है, जो भैया मतलब आप समझ रहे हो, डेटा जो डंप किया सीबीआई ने, जो डेटा दिया एनसीबी को जैसे कि बताया गया है, और उसमें भैया चैट्स हैं, ट्रांजैक्शन का जिक्र है, बहुत से ट्रांजैक्शन हुए हैं, तो सिद्धार्थ पिठानी के खिलाफ इतने एविडेंस होना, जो एक नेक्सस का पार्ट है, जो भैया गलत गतिविधियों में ड्रग माफियाज के साथ संपर्क में है, आप उस व्यक्ति को छोड़ दोगे? सिद्धार्थ पिठानी ने नाम लिया किसका? नीरज और केशव का। नीरज और केशव से पूछताछ की, सैमुअल मिरांडा का नाम आया, आपको ध्यान होगा एनसीबी के रेडार पे सैमुअल मिरांडा पहले भी उठाया जा चुका है, ये वापस उठाया जाएगा। रिया शौविक वापस उठाए जाएंगे। लेकिन सिद्धार्थ पिठानी को अगर यहां पे बेल मिल जाती है, एनसीबी अगर इसको नहीं पकड़ पाती, एनसीबी अगर यहां पे दलील देने में विफल होती है, तो आप समझ जाओ कि Sushant Singh Rajput के केस में क्या दलीलें देंगे, सीबीआई क्या दलील देगी। जब यहां पे एनसीबी इस ड्रग रैकेट में भैया इनको नहीं रोक पा रही, तो ये प्रभावशाली लोगों को ये क्या एजेंसियां रोकेंगी? सिंपल सा सवाल है, इसीलिए आपको भैया पूछना पड़ेगा। हम्म बेनिफिट ऑफ डाउट हमने बहुत दिया, एजेंसियों पे हमें पूर्ण भरोसा है, लेकिन हम उनकी रफ्तार, उनके इस रवैये से कि बेल मिल जाएगी, गलती हो गई, हमारे भैया जो अधिकारी थे उनके ऊपर हमें शक है, अब एजेंसी ने जांच बैठा दी, बट वो निकल तो गया ना। ये सब चीजें नहीं चाहिए, ये भैया खामियां नहीं चलेंगी, इसीलिए आपको प्रेशर बनाना पड़ेगा, नहीं तो ये जो गैर जिम्मेदाराना तरीका है ना, ये इस सिस्टम को भाई कभी सुधरने ही नहीं देगा। तो आज भाई हमें वो मौका मिला है, हम इस सिस्टम को सुधारेंगे। मैं फिर कहूंगा, आने वाला जो अब ये जो यूथ है ना आज का, यही कल का फ्यूचर है और यही एक चेंज लाएगा। तो देखो, भारत के अंदर यूथ अभी सबसे ज्यादा है, पॉपुलेशन में सबसे ज्यादा यूथ की पॉपुलेशन है, और यही है भारत का वो टर्निंग पॉइंट जो आज हम इतना बात कर रहे हैं ना, ये जो बदलाव आएगी, पॉजिटिविटी आएगी, ये वो टाइम है और हम इसके गवाह बनेंगे। तो इसीलिए आपको भैया इस पॉजिटिविटी के ऊपर बोलना बहुत आवश्यक है। जो यूथ आज चेंज हो रहा है, इसके ऊपर प्रेशर देना बहुत आवश्यक है। तो सीबीआई, एनसीबी, ईडी क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, आपको प्रश्न पूछने का पूर्ण अधिकार है और पूछिए, खुल्लम खुल्ला पूछिए, ताल ठोक के पूछिए। तो गाइस, सिद्धार्थ पिठानी मूव कर चुका है बेल के लिए, देखते हैं क्या रहता है, जो भी है, लेकिन आपको प्रेशर बनाना बहुत आवश्यक है। आपका प्रेशर रहेगा तो चीजें उस हिसाब से संचालित होंगी, क्योंकि पॉलिटिशियंस अपने हिसाब से चीजें संचालित करते हैं और आपके पास पावर है पॉलिटिशियंस को संचालित करने के लिए। आप जिस विषय पे बात करेंगे, जिस विषय पे तूल देंगे, पॉलिटिशियंस को उस विषय पे मत देना पड़ेगा, उस विषय पे बात करनी पड़ेगी। लेकिन वो तभी होगा जब आप एक साथ एक स्वर में बात करेंगे। इस चीज को समझो, ये पावर है आपकी और आप अपनी पावर को वेस्ट मत जाने दो। वोट की पावर जो आपकी है उसको वेस्ट मत जाने दो। इस वीडियो में इतना ही है, इसको आप शेयर कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाइए, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग अवेयर होए कि किस तरीके से हम मूर्ख ना बने और सही रास्ते पे चले। आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, वहां मुझसे जुड़ सकते हैं। मेरा यूजर नेम आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। जय हिंद।